Hey guys welcome back to my channel और कैसे हैं आप लोग? आज मैं मॉर्निंग से अपना ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ तो अभी जा रही हूँ मैं, मैं ब्रेकफास्ट बनाने। ब्रेकफास्ट में आधा बन गया है और आधा बनाना बाकी है और साथ में चाय। तो देखिए आज क्या बन रहा है। आज हम लोग अप्पे बना रहे हैं ब्रेकफास्ट में। तो चलिए अभी फटाफट बना लेती हूँ। गाइस मैंने अपने बेटे के लिए डोसा बनाया क्योंकि वो अप्पे नहीं खाता। और ये मेथी का अप्पे है जो कि मैं इसकी रेसिपी अगर आप बोलेंगे तो मैं बता दूँगी। मैंने यहाँ रेसिपी नहीं डाला है। तो आज नाश्ते में हमारा यही बना था। और उसके बाद मैं ये पूजा के बर्तन धोने जा रही हूँ। तो ये है पीताम्बरी क्लीन क्लीनिंग करने का। तो ये पीताम्बरी से मैं नॉर्मली इसको पूरे बर्तन में स्प्रेड कर लूँगी और थोड़ी देर छोड़ दूँगी। तो ये मैं स्कॉच ब्राइट से कर रही हूँ। ये स्कॉच ब्राइट जो है वो मैं पूजा के लिए अलग रखती हूँ, बाकी बर्तन धोने के लिए अलग रखती हूँ और इसको मैं लगा के छोड़ दूँगी और उसके बाद मैं फिर स्कॉच ब्राइट से रगड़ रगड़ के पानी से धो लूँगी और धोने के बाद मैं इसको ऐसे ही नहीं रखूँगी, इसको कपड़े के ऊपर एक एक करके सूखने के लिए डालूँगी और सूख जाने के बाद ही मैं इसको यूज़ करती हूँ। इसलिए मैं नहाने से कुछ टाइम पहले इसको कर लेती हूँ। और देखिए मैं इसको रगड़ के ऐसी धो रही हूँ। अगर आपको इसका कोई और मेथड मालूम हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कमेंट करके कि आप कैसे साफ़ करते हैं पीतल, कांसे और तांबे के बर्तन को साफ़ करने के लिए क्या यूज़ करते हैं। पहले तो इसे नींबू और इमली से लोग साफ़ करते थे पहले के लोग, लेकिन अभी ये पीताम्बरी से ही मैं तो साफ़ करती हूँ। आप कोई और मेथड हो तो बताइएगा। और इस तरह से मैं अपने बर्तनों को साफ़ करने के बाद कपड़े के ऊपर जैसा मैंने बताया कि रख देती हूँ, सूख जाता है अच्छे से पोंछ के। वैसे तो सूख जाता है, अगर नहीं सूखता है तो उसको अच्छे से पोंछ के यूज़ करती हूँ, नहीं तो उसमें जो पानी के छींटे रह जाते हैं ना वो दाग धब्बे बनते हैं, तो उसका भी ध्यान रखना होता है। ये मेरा जानकारी है, अगर आपको कोई और मेथड मालूम हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिएगा।
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음. 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 열 번 내 맘이 움직여. 음. 이상해 하고 아름다운
और नहाने के बाद मैं पूजा करने के लिए चली जाऊंगी, तब तक सूख जाएगा मेरा बर्तन। और देखिए यहाँ पे मेरा बर्तन सूख गया और मैं पूजा कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा विधि से तो नहीं करती हूँ, हाँ भगवान के सामने हाथ जोड़ के सबके लिए प्रार्थना कर लेती हूँ ताकि मेरा मन शांत रहे, सारा दिन अच्छा बीते। और उसके बाद मैं नाश्ता करती हूँ। तो आज मेरे नाश्ता तो आपको पता ही है, तो मैं चाय उसके साथ ज़रूर लेती हूँ। तो आप भी आइए, पीजिए चाय और नाश्ता कीजिए मेरे साथ। और यहाँ पे देखिए मैं लंच की तैयारी में लग गई हूँ। तो आज लंच में बहुत ही अच्छा रेसिपी है जो कि ठंडियों के लिए बहुत अच्छा है। यहाँ मैंने कढ़ाई में तेल और सरसों का तेल यूज़ किया है और जीरा डाला है, तेज़पत्ता और दो खड़ी लाल मिर्च डाली है। उसके साथ मैंने सा, सा, हरा वाला जो लहसुन होता है ना उसको यूज़ किया है। अभी ठंडियों में बहुत मिल रहा है यहाँ पे, तो मैं वही यूज़ कर रही हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ मैं जो बना रही हूँ वो रेसिपी है मेथी का। तो मेथी सर्दियों में बहुत ही अच्छा होता है, अगर ठंड है तो थोड़ा गर्मी भी देता है, तो इसलिए मेथी का यूज़ अभी अच्छे से करना चाहिए। और जितने भी मतलब ठंड वंड जगह में ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी मिलती हैं और यूज़ भी करना चाहिए। और यहाँ पे मैंने प्याज डाला उसके बाद भुन जाने के बाद लहसुन के, और ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा, सौटे हो गया ये मेरा। उसके बाद मैं यहाँ पे टमाटर डाल दूँगी। टमाटर को मैं गलाने के लिए इसमें नमक थोड़ा ऐड कर लूँगी और नमक से बहुत अच्छा गल जाएगा टमाटर मेरा। देखिए मैं अच्छे से इसको गला दी हूँ टमाटर को।
느낌이 좋아 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어 어쩌다 우리
बाद यहाँ मैं ये पूरा अच्छे से गल गया है। उसके बाद मैं हल्दी और सारे गरम मसाले और थोड़ा सा अमचूर पाउडर डालूँगी और अच्छे से उसको थोड़ा फ्राई कर लूँगी। और उसके बाद मैं उसमें दाल को जो कि मैं रात में भिगा के रखी थोड़ी तो उड़द दाल और थोड़ा चना दाल, और फूल गया था अच्छे से मेरा, तो मैं इसको अच्छे से तीन सीटी लगा दी हूँ। ज़्यादा गला हुआ भी नहीं और ज़्यादा कच्चा भी नहीं, ऐसा हो गया है मेरा दाल, अच्छा हुआ है। अब मैं इसको इसमें मिला दूँगी और फिर देखिए ये मैंने मिला दिया है। उसके बाद मैंने एक तरफ कढ़ाई ली है, उसमें थोड़ा सा तेल डालकर जो मेरे मेथी का पत्ता यूज़ करने वाली हूँ उसको अच्छे से फ्राई कर लूँगी। और ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो मैं उसे दाल में मिला लूँगी। और लास्ट में, सबसे लास्ट में थोड़ा सा गुड़ डालूँगी, टेस्ट बहुत अच्छा आता है, उसके टेस्ट को बहुत ही मतलब मस्त बना देता है गुड़ डालने से। थोड़ी खटाई, थोड़ी गुड़, उससे टेस्ट बहुत अच्छा बनता है। और ये जो दाल है ना बहुत ही यमी बनता है। तो इसको हम लोग मेथी दाना दाल बोलेंगे। मेथी दाना सॉरी मेथी साग वाला दाल बोलेंगे। तो ये बहुत ही यमी बनता है। सर्दियों में इसका बहुत ही अच्छा मज़ा होता है। यहाँ मेरी बहुत अच्छे से दाल पक चुकी है। अब मैं इसमें वो जो मेरा फ्राई करके रखा हुआ साग, उसको मैं ऐड कर दूँगी। मेरा बन जाएगा। इसको मैंने, हम लोगों ने रोटी के साथ इंजॉय किया। आप चाहे इसको दाल राइस के साथ भी या पराठे, पूड़ी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही यमी होगा और आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये वाली रेसिपी, ये मेरी फेवरेट रेसिपी है, इसलिए मैंने आप आप लोगों के साथ ये शेयर किया। करने के बाद सो गए। सो के उठने के बाद शाम को आज मुझे टाइम था तो मैं थोड़ा इवनिंग में पार्क में वॉक करने गई और ये मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। ये जो ब्रिज है ना, ये बहुत ही एक होटल डेलुना करके के ड्रामा है, उसका याद दिलाता है। अभी मैं वहाँ जा रही हूँ, आप लोगों को थोड़ा पास से दिखाऊँगी। तो वो जो के ड्रामा है, कोरियन ड्रामा है, वो मेरे बच्चों ने मुझे दिखाई थी। तो उसमें एक ब्रिज था जो कि मतलब थोड़ा सा हॉरर भी है, थोड़ा सा मज़ेदार है, वो ज़रूर देखिएगा आप लोग। होटल डेलुना करके नाम से है, तो उसका पूरा लुक देता है। अभी देखिए पूरा उसकी यादें आएगी अगर आप लोग देखते होंगे। अगर नहीं देखते होंगे तो प्लीज़ आप ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मुझे बहुत पसंद आया, आप लोग को भी मे भी पसंद आएगा। बहुत ही मज़ा आता है मुझे आके, तो मैं कभी कभार ही आ पाती हूँ। और ये देखिए दो डॉगी, हाँ ये लोग भी इस ब्रिज का मज़ा ले रहे हैं। उसके बाद हम लोग घर आ गए।
गुड इवनिंग गाइस, कैसे हैं आप लोग? और आज मैं अभी आप लोगों के सामने आई हूँ। मॉर्निंग में एक बार दिखी थी तो मैं बोली थी आप लोगों से बात करूँगी मैं। आ, मुझे ये कहना था कि मैं लास्ट वीक पूरे वीक में वीडियो डाली हूँ और मैंने बोला भी था, बट मेरे कुछ हेल्थ इशू की वजह से और डेली व्लॉग डालना इम्पॉसिबल हो रहा है, क्योंकि मुझे काम भी है, मेरे दो छोटे बच्चे हैं। तो वीक में मैं पहले टू टाइम्स डालती थी, अब मैं थ्री टाइम्स डालूँगी। और ये मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। और मेरा वीडियो आपको कैसा लग रहा है, अगर थोड़ा भी अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फैमिली और फ्रेंड में। और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.